मुंबई के चेम्बूर पुलिस टेशन ने कैसे आरोपी को गिरफतार किया जो खुद को कोविड अधिकारी बता कराम आदमी को लूटता रहा पुलिस ने शिकायत करता के बयान के अधार पर दो सक्स के खिलाफ धोका दड़ी का मामला दर्च कर कारोपी को गिरफतार किया चेम्बूर पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक 30 जून की शाम करीब 6 बजे चेम्बूर के सरसुती विदाले के सामने पिडित अब्दुल याकूब शेक जो चेम्बूर स्टेशन से अपने घर के तरफ जा रहा था तभी दो अग्यात लोग आए और खुद को कोविड अधिकारी बता कर पिडित के तलाशिक करने लगे पिडित के हाथ में मौझूद बैग में से कैनरा बैंक के एटियम निकाल कर पिडित के खाते में से 54,000 रुपे निकाल लिये गए जब इसकी भनक पिडित को लगा कि उसके साथ कुछ गलत हुआ है तो उसने तुरंत नज़िकी पुलिस टेशन में जाकर मामला दर्च कराया मामला दर्च करने के बाद पुलिस ने तुरंत इसकी जाच शुरू कर दी पुलिस घटना सल पर पहुची CCTV फुटेज को खंगाला CCTV फुटेज खंगालने के बाद उसमें देखा गया कि एक होंडा सिटी कार और उसी होंडा सिटी कार की मदद से पुलिस उस मामले की जड़ तक पहुची चिंबुर पुलिस ठाने में पियार नमबर 238 अंडर सेक्षन 420 34 आज़ी से दाखल है यह गुने में दो आरोपी निश्पन हुए है दोनों आरोपिता ने कंप्लेन को कोरोना अजिकारी है ऐसी बताओं नहीं करके उनका एटियम कार्ड लेके उनके खाते में से 54,000 निकाल लिए ऐसी गटना जिनांक 36,000 को हुई है और गुना दाखल है एक साथ 2,000 प्रेंटी टेक्निकल चीजों का अब्यास करके दो आरोपित को अटक किया है